दोस्तों, सबको आपको मुबारक हो। Pakistan ने एक मरतबा फिर वनडे रैंकिंग में नंबर वन की पोजीशन हासिल कर लिया और ऑस्ट्रेलिया का नंबर टू की पोजीशन पर धकेल दिया है। शाबाश शाहीनों, आपने वो कारनामा अंजाम दिया आज जिसकी आपके तवक्को थी कि आपने पाकिस्तानी, पूरी पाकिस्तानी कौम, पाकिस्तानी, पूरे Pakistan का सर फख्र से बुलंद कर दिया है। शाबाश, जितनी तारीफ आपकी की जाए कम है। गो के आपके मद्दे मुकाबल जो Afghanistan टीम है वो इतनी बड़ी रैंकिंग में टीम नहीं थी, लेकिन उसने भी मुकाबला खूब किया वर्ल्ड नंबर वन का। Pakistan टीम ने Afghanistan के खिलाफ तीन मैचों की सीरीज जो है वो तीन सिफर से उस वाइट वॉश किया है और इस कामयाबी का तमाम सेहरा पूरी टीम को जाता है, ना कि सिर्फ किसी एक खिलाड़ी को जाता हो। किसी ने बॉलिंग में अपना हिस्सा डाला तो किसी ने बैटिंग में अपना हिस्सा डाला। इमामुल हक ने पहले दो मैचों में निसफ सेंचुरियां स्कोर की तो babarazam ने भी दो मैचों में निसफ सेंचुरियां स्कोर करके Pakistan टीम की जीत में अहम किरदार अदा किया। babarazam को इसलिए भी मुबारक देना चाहूंगा कि उन्होंने एक और कारनामा सर अंजाम दे दिया कि 100 इनिंग्स में वो सबसे ज्यादा पांच हजार से ज्यादा रन बनाने वाले वो दुनिया के पहले बल्लेबाज बन गए हैं। मुबारक हो babarazam आपको और आपकी पूरी टीम को कि आपने भी ये कारनामा अंजाम दिया। गो के आप Pakistan ने Afghanistan के खिलाफ जो सीरीज थी वो हम्बनटोटा और कोलंबो में खेली, तो अब उसके बाद Pakistan टीम का जो अगला इम्तिहान है वो एशिया कप है। एशिया कप के क्योंकि चार ही मैचेस Pakistan में खेले जाने हैं, Pakistan ने उसमें से दो मैचेस Pakistan में अपनी सरजमीन पर खेलने हैं और बाकी के मैचेस उसने श्रीलंका में पाली के और कोलंबो में खेलेंगे। शुरू से कह चुका हूं कि Pakistan के एशिया कप के जो मैचेस हैं उनमें से चार मैचेस Pakistan में और नौ मैचेस श्रीलंका में खेले जाएंगे। तमाम तैयारियां मुकम्मल है। लाहौर को भी मुकम्मल तौर पर तैयार कर लिया गया है, इसी तरह मुल्तान क्रिकेट स्टेडियम को भी मुकम्मल तौर पर तैयार कर लिया है। अब सिर्फ यहां पर एशिया कप का पर्दा उठना बाकी रह गया। अगर आज के मैच की बात करूं तो आज एक मरतबा फिर वो babarazam Mohammad Rizwan की जोड़ी ने 100 रन से जायद की पार्टनरशिप Pakistan के लिए कायम की। ये जोड़ी टी ट्वेंटी क्रिकेट में भी कई मरतबा एक सौ से जायद रन की पार्टनरशिप Pakistan को दे चुके हैं। अब फिर आज उन्होंने Afghanistan के खिलाफ भी दोनों प्लेयर्स ने निसफ सेंचुरियां स्कोर की। सतासठ रन मोहम्मद रिजवान ने बनाए तो साठ रन की इनिंग्स babarazam ने भी खेली। babarazam से आज तवक्को की जा रही थी कि वो अपनी इस इनिंग्स को ट्रिपल फिगर में कन्वर्ट करेंगे। लेकिन बदकिस्मत रहे कि उनको वो ऐसा नहीं कर सके। Afghanistan के खिलाफ उनको सेंचुरी बनानी चाहिए थी और वो नहीं बना सके। लेकिन कोई बात नहीं, अभी आगे भी आपने Afghanistan के खिलाफ मैचेस खेलने हैं तो उम्मीद की जाती है कि वहाँ पर आप इंशाअल्लाह Afghanistan के खिलाफ भी सेंचुरी स्कोर करने में कामयाब हो जाएंगे। नाज़रीन, क्योंकि अब एशिया कप Pakistan और Afghanistan के दरमियान सीरीज़ थी वो अपने इख्तिताम को पहुंची और बहुत कुछ इसमें Pakistan टीम ने हासिल किया होगा, तजर्बात भी किए। वसीम जूनियर को आज मैच में खिलाया गया, आज इसी तरह उसामा मीर को और रेस्ट दिया गया। नाज़रीन, ये था मेरा आज का प्रोग्राम जिसमें मैंने आपको बताया कि Pakistan टीम ने Afghanistan के खिलाफ तीन एक रोज़ा मैचेस की सीरीज में वाइट वॉश कर दिया है मेहमान टीम को, हरीफ टीम को, और क्योंकि दोनों टीमें ही श्रीलंका की मेहमान थी, मेहमान टीम तो नहीं कहेंगे, मेज़बानी क्योंकि ये Afghanistan की सीरीज थी तो इसमें Afghanistan को ही मेज़बान कहा जाएगा और Afghanistan ने श्रीलंका में यानी न्यूट्रल वेन्यू पर Pakistan की मेज़बानी की। Afghanistan आपका भी शुक्रिया, आप बहुत प्लेयर्सों ने सब्र का भी मुजाहरा किया, कुछ ऐसे वाक़यात भी हुए तो जो और जिनकी बाद में बहुत सारी खबरें भी निकलेंगी, लेकिन अभी तक इतना ही है कि Pakistan ने Afghanistan के खिलाफ तीन मैचेस एक रोज़ा मैचेस की सीरीज तीन सिफर से जीत ली। अब Pakistan के Afghanistan के खिलाफ जो वनडे की अगर मैच का मजमूई तौर पर बात करूं तो सात वनडे में Pakistan ने मुसलसल Afghanistan को शिकस्त से दो चार किया है, तीन ये और उससे पहले चार वनडे पहले खेले गए। तो Pakistan टीम को एक मरतबा फिर जाते जाते मुबारक दूंगा और इस दुआ के साथ कि Pakistan टीम अब एशिया कप में भी उम्दा परफॉर्म करे और Pakistan के लिए एशिया कप का टाइटल जीते और Pakistan कौम को वर्ल्ड कप से पहले एक मरतबा फिर खुशियां फराहम करे। इजाज़त चाहूँगा और आपसे इस दरख्वास्त के साथ कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करें ताकि क्रिकेट के हवाले से उनकी मालूमात में भी इजाफा हो और उनको भी वो भी हमारे साथ जुड़े रहें। अल्लाह हाफिज़।